जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी current affairs की क्लास पर। दोस्तों, हाल ही में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आप सभी के सामने आया है और ये महिला प्रीमियर लीग 2024 अब ये समाप्त हो गया है। इससे रिलेटेड आपसे एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इसे यहाँ पर हम पूरा कंप्लीट कवर करने वाले हैं। देखिए, थ्योरी और एमसीक्यू दोनों यहाँ पर हम इसका डिस्कशन करने वाले हैं और साथ ही साथ आपको कंटेंट हिंदी माध्यम और इंग्लिश माध्यम दोनों मीडियम में आपको मिलेगा। देखिए, अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आपका एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाने वाला है। भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है टॉपिक। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। Pdf की टेंशन ना ले, वो आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, wpl का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है। wpl का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए, इसका फुल फॉर्म है वीमेंस प्रीमियर लीग। क्या है? Women's premier league. अगला क्वेश्चन देखते हैं, wpl का जो पहला संस्करण है, फर्स्ट एडिशन है, वो कब हुआ है? देखिए, पिछले साल से wpl start हुआ है, अब इस बार दूसरा संस्करण था। पहला संस्करण 2023 में हुआ है। जो wpl का आयोजन है दोस्तों, किसके द्वारा कराया जाता है? तो wpl और IPL इन दोनों का ऑर्गेनाइजेशन बीसीसीआई के द्वारा किया जाता है। 2024 में wpl का जो संस्करण था, एडिशन था, ये किस नंबर का एडिशन कराया गया? तो फ्रेंड्स, आप याद रखिएगा, इस बार इसका दूसरा संस्करण था, 2023 में पहला संस्करण था। WPL 2024 का जो खिताब है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसे किसने जीता है? तो देखिए, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर। देखिए, बहुत सालों से जो आरसीबी का सूखा था, जहां पर पुरुष इसे जीत नहीं पा रहे थे विराट कोहली के कप्तानी पे, तो दोस्तों ये सूखा खत्म हो गया है। आरसीबी ने WPL 2024 का खिताब जीता है। पिछली बार मुंबई इंडियंस ने जीता था 2023 में, इसे आप नोट कर लीजिएगा। WPL 2024 का उपविजेता कौन रहा है? तो देखिए, रनर अप अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे दिल्ली कैपिटल्स यहाँ पर रनर अप रहा। दिल्ली कैपिटल और आरसीबी के बीच में मैच था, दिल्ली कैपिटल्स हार गया और ये उपविजेता बना है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर आरसीबी के कप्तान कौन है? तो दोस्तों, आरसीबी के जो कप्तान हैं, आप सभी की फेवरेट और मेरी भी फेवरेट स्मृति मंधाना है। कौन है? स्मृति मंधाना। दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान कौन है? तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान आप कमेंट बॉक्स पे आंसर दीजिए, ये है मैग लेनिंग। क्या नाम है इनका? मैग लेनिंग इनका नाम है। WPL 2024 में कितनी टीमों ने पार्टिसिपेट किया, हिस्सा लिया है? तो देखिए, WPL 2024 में टोटल 5 टीमों ने हिस्सा लिया है। अब आपको सब टीमों का नाम याद रखना है, पूछा जाएगा। तो देखिए, पहली टीम है दिल्ली कैपिटल्स, इसकी कैप्टन है मैग लेनिन। यहाँ पे गुजरात जायंट्स की बात करें तो इसके कैप्टन है बेथ मूनी। मुंबई इंडियंस की कैप्टन है हरमनप्रीत कौर। आरसीबी जो विजेता बना है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर, इसकी कैप्टन है स्मृति मंधाना। और यूपी वॉरियर्स फिफ्थ टीम है यूपीडब्ल्यू, इसके कैप्टन है एलिसा हीली। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
WPL 2024 में ऑरेंज कैप का खिताब किसे मिला है? तो देखिए ऑरेंज कैप का खिताब मिला है एलिसा पेरी को मिला है। किसे मिला है? एलिसा पेरी को मिला है। देखिए ऑरेंज कैप किसे मिलता है? जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है उसे ऑरेंज कैप का खिताब मिलता है। इन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाया है। किसने बनाया है? एलिसा पेरी ने बनाया है। टोटल नाइन इनिंग्स में लगभग सत्तर की औसत से 347 रन स्कोर किए हैं। इसके साथ ही साथ इनको पाँच लाख रुपए कैश प्राइज मिला है। तो फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि ऑरेंज कैप जिसे मिलता है उसे कितनी कैश प्राइज मिलती है, तो आप बताएंगे पाँच लाख रुपए कैश प्राइज मिलती है। WPL 2024 में पर्पल कैप का खिताब किसे मिला है? तो फ्रेंड्स पर्पल कैप का जो खिताब है श्रेयंका पाटिल को मिला है। किससे मिला है? श्रेयंका पाटिल को मिला है। देखिए पर्पल कैप किसे मिलती है? जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है उसे पर्पल कैप मिलती है। आप यहाँ पे श्रेयंका पाटिल को देख पा रहे हैं, सबसे ज़्यादा इन्होंने विकेट लिए हैं। टोटल आठ इनिंग्स में बारह की औसत से तेरह विकेट इन्होंने लिए हैं। देखिए पर्पल कैप जो विनर होता है उसे कितनी कैश प्राइज मिलती है? तो पाँच लाख रुपए कैश प्राइज प्रदान की जाती है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, WPL 2024 में बेस्ट यानी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब किसे मिला है? जो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर बना है तो याद रखें आप Deepti Sharma most valuable player बनी है। कौन बनी है? दीप्ति शर्मा। आप यहाँ पे दीप्ति शर्मा को देख पा रहे हैं, इनको एक ट्रॉफी मिली है पुरस्कार के रूप में और साथ ही साथ पाँच लाख रुपए का कैश प्राइज भी मिला है। प्यारे साथियों आपको एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन दे दूं, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट दे दूं। देखिए रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री का आपका Ebook लॉन्च हो गया, जो कि भारत के सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, थ्योरी प्लस एमसीक्यू के साथ। फिजिक्स और बायोलॉजी का ऑलरेडी मौजूद है, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Studykar Application से। आपको गूगल प्ले स्टोर से Studykar Application डाउनलोड करना है। इसके अलावा कमेंट बॉक्स पर इस एप्लीकेशन का लिंक दिया गया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है। डाउनलोड करने के बाद Ebook सेक्शन में जाइएगा, जहां पर इस क्लास की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और साथ ही साथ आप जो है कई इंपॉर्टेंट ई बुक्स को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Raja Gupta Current Affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लेना for important news and updates. दोस्तों चैनल पर आप पहली बार आ रहे हैं तो don't forget to subscribe, like, share and comment. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। WPL 2024 में इमर्जिंग प्लेयर का खिताब हाल ही में किसे दिया गया है? तो इमर्जिंग प्लेयर का जो खिताब है श्रेयंका पाटिल को दिया गया। किसे दिया गया? श्रेयंका पाटिल को दिया गया है। इसमें इन्हें पाँच लाख रुपए कैश प्राइज मिली है और इनको यहाँ पे क्या मिला है, इसके साथ साथ एक ट्रॉफी भी प्रदान की गई है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। WPL 2024 में बेस्ट कैच का खिताब किसे दिया गया है? तो देखिए बेस्ट कैच का जो खिताब है सजीवन सजना को मिला है। किसे मिला है? सजीवन सजना को मिला है। दोस्तों ट्रॉफी मिली है और पाँच लाख रुपए कैश प्राइज मिला है सजीवन सजना को।
WPL 2024 में बेस्ट स्ट्राइक रेट का खिताब किसे दिया गया है? तो बेस्ट स्ट्राइक रेट का खिताब जॉर्जिया वेयरहैम को मिला है। यहाँ पर आप जॉर्जिया वेयरहैम को देख पा रहे हैं, पाँच लाख रुपए कैश प्राइज और एक ट्रॉफी मिली है। WPL 2024 में फेयर प्ले का अवार्ड किसे मिला है? तो जो फेयर प्ले का अवार्ड दिया गया है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर आरसीबी को मिला है। WPL 2024 में प्लेयर ऑफ द फाइनल का खिताब किसे दिया गया है? तो player of the final match थी सोफी मोलिनिक्स। क्या नाम है? सोफी मोलिनिक्स, याद रखिएगा। इसमें इन्हें ढाई लाख रुपए कैश प्राइज मिला है और एक ट्रॉफी मिली है। WPL इतिहास का सबसे तेज गेंद मुंबई इंडियंस की शबनीम इस्माइल ने फेंकी है। इसकी स्पीड कितनी थी? तो दोस्तों इन्होंने 132.1 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, इस रफ्तार से इन्होंने गेंद फेंकी और इस सबसे तेज फेंकी जाने वाली बॉल है। नेक्स्ट है, WPL 2024 में एक मैच में सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिए हैं? तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो विकेट लिए हैं याद रखिएगा एलिसा पेरी ने सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इन्हें पर्पल कैप मिला, मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर एमआई के खिलाफ मुकाबले में 15 रन देते हुए इन्होंने 6 विकेट चटकाए हैं। एलिसा पेरी ने सबसे बेस्ट गेंदबाजी का प्रदर्शन किया है। पेरी के अलावा आरसीबी की तरफ से आशा शोभना ने 5 विकेट चटकाए हैं 22 रन दे करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, WPL 2024 में सबसे ज़्यादा अर्धशतक किसने लगाया है, यानी मोस्ट फिफ्टीज किसने लगाया है? तो मोस्ट फिफ्टीज लगाया है मेग लैनिंग्स ने लगाया है। किसने लगाया? मेग लैनिंग्स ने। आपको मैंने शुरू में बताया था दिल्ली कैपिटल्स की ये कप्तान है मेग लैनिंग्स, इन्होंने सबसे ज़्यादा चार फिफ्टी मारी है, चार अर्धशतक जमाए हैं। इसके अलावा दीप्ति शर्मा, शफाली वर्मा और बेथ मूनी ने तीन तीन अर्धशतक लगाए हैं। WPL 2024 में सबसे अधिक छक्के किसने लगाए हैं? मोस्ट सिक्सेस WPL में किसने लगाए हैं? तो शेफाली वर्मा ने सबसे ज़्यादा छक्के लगाए हैं। दोस्तों शेफाली वर्मा ने पूरे सीजन में 20 छक्के जड़े हैं। इसके बाद नाम आता है ऋचा घोष का, हरमनप्रीत का, जिन्होंने 10-10 छक्के लगाए हैं। दोस्तों इन्हें 5 लाख रुपए का कैश प्राइज और एक ट्रॉफी मिली है। WPL 2024 में सबसे बड़ी पारी किसने खेली है? सबसे बिगेस्ट जो इनिंग खेली है किसने खेली है? तो हरमनप्रीत कौर ने सबसे बड़ी इनिंग खेली है। इन्होंने यहाँ पर देखिए गुजरात जायंट्स के खिलाफ ये पारी खेली है, 95 रन बना के नाबाद थी। WPL 2024 पे सबसे बड़ा टीम स्कोर किसने बनाया है? तो सबसे बड़ा टीम स्कोर बनाया था गुजरात जायंट्स ने। किसने बनाया है? गुजरात जायंट्स ने यहाँ पर बनाया है, याद रखिएगा। दोस्तों सबसे बड़ा जो स्कोर है जीजी ने यानी गुजरात जायंट्स ने बनाया है, आरसीबी के खिलाफ बनाया है, 199 रन बनाए थे 5 विकेट खोकर।
WPL 2024 में सबसे कम टीम स्कोर किसने बनाया है? तो फ्रेंड्स सबसे कम टीम स्कोर बनाया गुजरात जायंट्स ने ही बनाया है। सबसे ज़्यादा स्कोर भी इन्होंने बनाया था, सबसे कम स्कोर का भी रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है। तो यहाँ पर जीजी की जो टीम है दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ केवल 107 रन बनाई थी, सात विकेट खो करके सबसे कम स्कोर है। भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आप इस क्वेश्चन को ज़रूर याद रखिएगा। तो यहाँ पर पहली पिच क्यूरेटर बनी है, इनका नाम पूछा जा सकता है, तो यह है जैसिंथा कल्याण। क्या नाम है इनका? जैसिंथा कल्याण नाम है। ये पहली पिच क्यूरेटर बनी है और ये दूसरे संस्करण में देखी गई, इन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। वीमेंस प्रीमियर लीग के सीजन टू में सबसे महंगी भारतीय खिलाड़ी, मोस्ट एक्सपेंसिव इंडियन प्लेयर बनी, इनका क्या नाम है? तो ये है काशवी गौतम। ये सबसे महंगी खिलाड़ी बनी है। यहाँ पर गुजरात जायंट्स ने इन्हें दो करोड़ रुपए में खरीदा था। वीमेंस प्रीमियर लीग के सीजन टू में सबसे महंगी विदेशी प्लेयर कौन बनी? तो देखिए सबसे महंगी जो विदेशी प्लेयर थी, ये भी आपको याद रखना है, एनाबेल सदरलैंड। दोस्तों एनाबेल सदरलैंड ऑस्ट्रेलिया की हैं, इनको दो करोड़ रुपए में दिल्ली कैपिटल्स ने खरीदा है और ये मोस्ट एक्सपेंसिव फॉरेन प्लेयर है। वीमेंस प्रीमियर लीग 2024 का जो टाइटल स्पॉन्सर है वो कौन है? तो देखिए टाइटल स्पॉन्सर है, आप याद रखेंगे टाटा जो है इसका टाइटल स्पॉन्सर था WPL 2024 का। वीमेंस प्रीमियर लीग 2024 का जो एसोसिएट पार्टनर है ये कौन था? तो ये एसोसिएट पार्टनर आप याद रखेंगे सिंटेक्स था। वीमेंस प्रीमियर लीग 2024 का ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर कौन था? तो ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर था स्पोर्ट्स 18। WPL 2024 में सिक्सेस ऑफ द मैच यानी फाइनल का खिताब किसे दिया गया? तो WPL 2024 में sixes of the match final का खिताब दिया गया है शेफाली वर्मा को दिया गया। पुरस्कार के अंतर्गत इन्हें एक ट्रॉफी मिली है और एक लाख रुपए कैश प्राइज मिला है। WPL 2024 में powerful striker of the match final का खिताब किसे दिया गया? तो शेफाली वर्मा को यहाँ पर यह खिताब दिया गया है। WPL 2024 की विजेता टीम आरसीबी को कितनी पुरस्कार राशि प्राप्त हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे प्राइज मनी पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स आप याद रखेंगे छः करोड़ रुपए इसमें ये कैश प्राइज मिली है। WPL 2024 की जो उप विजेता टीम थी दिल्ली कैपिटल्स, इन्हें कितनी पुरस्कार राशि मिली है? तो फ्रेंड्स इन्हें तीन करोड़, तो विनर को छः करोड़ और रनर अप टीम को तीन करोड़, ठीक आधा प्राइज मिला है। WPL 2024 का जो फाइनल मैच था वो किस स्टेडियम में खेला गया? तो आपको याद रखना है ये अरुण जेटली स्टेडियम में खेला गया, जो कहाँ पर है? दिल्ली में है। WPL 2023 की विजेता टीम कौन रही है? देखिए हम पिछले साल की भी बात कर लेते, पूछा जा सकता है। तो पिछले साल की जो विनर टीम थी मुंबई इंडियंस विनर थी, ठीक है। नेक्स्ट है WPL 2023 की उपविजेता टीम कौन सी रही है? तो उपविजेता टीम रही है दिल्ली कैपिटल्स। कौन रही है? दिल्ली कैपिटल्स रही है। पिछले बार भी उपविजेता थी, इस बार भी उपविजेता रही है, दोनों बार आपको याद रखना है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको पूरा इंपॉर्टेंट WPL का Women's Premiere League 2024 का सारे क्वेश्चन करा दिए जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब आपके लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। WPL 2024 का खिताब किसने जीता है? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। आप यहाँ पर एक तस्वीर देख रहे हैं महिला क्रिकेटर की, आपको बताना ये महिला क्रिकेटर का नाम क्या है। साथियों, जो Ebook है केमिस्ट्री का, रसायन विज्ञान का, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा Studykar Application पर। बहुत सारी Ebook अवेलेबल हैं, बायोलॉजी की भी है और फिजिक्स की भी है। इसके अलावा दोस्तों माउंट एवरेस्ट बैच लॉन्च किया गया है इंडियन ज्योग्राफी का 12 मार्च से, आप इस बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको भारत का भूगोल पढ़ाया जा रहा है बहुत ही बेसिक से और बहुत सटीकता से नोट्स बनाए जाएंगे, आपको टॉपिक वाइज क्लास नोट्स मिलेगा, आपका टॉपिक वाइज टेस्ट होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पे कराए जाएंगे। तो राजेश सर आपको डेली 11 बजे पढ़ाएंगे। अयाज सर डेली 10 बजे फाउंडेशन आपका क्लियर कर रहे हैं मैथ्स का, तो मैथ्स का बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं सुबह 10 बजे, इनकी डेली क्लास होती है भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। Studykar Application को डाउनलोड करने के बाद आप Courses में जाइएगा जहां पर आप इन्हें एनरोल कर सकते हैं और Ebook में टॉपिक वाइज Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथियों, यहाँ पे Raja Gupta Current Affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लेना for important news updates and quizzes. और यहाँ पर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियोस आपको मिल सके, और साथ ही साथ आप बेल आइकन बटन दबा लीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइए कि आपको आज का टॉपिक कैसा लगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं, फिर मिलेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। खुश रहें, मुस्कुराते रहें।